आज मैं आपको इस दिजाइन का पर्दा बनाना सिखा रही हूं सबसे पहले 20 सेंटीमीटर का कपड़ा लिया और उसमें 10 गोले वाली पट्टी को लगाया इस पट्टी को परट देना हैं जिससे दस गोले वाली पट्टी उल्टी तरफ चली जाएगी इन दोनों को आपस में सिलने के लिए आलपिन लगा लीजिए जिससे आपको सिलने में आसानी होगी और फिर सिलाई लगा लीजिए अब आपकी पट्टी तैयार हो गई है जिस साइज का परदा बनाना है उतना कपड़ा लेकर इस पट्टी में जोड़ दीजिए पर पहले इन दोनों कपड़ों को आपस में नाप लेकर देख लीजिए कि वो आपस में छोटे बड़े तो नहीं हैं अगर छोटे बड़े हैं तो दोनों तरब बराबर कपड़ा छोड़ देते हैं पट्टी को सीधी रखकर उसके उपर कपड़ा उल्टा रखकर सिलाई लगाना है जैसी मैंने लगाई है जैसी मैं लगाई है जैसी मैं अल्टा रखकर सिलाई अल्टा बंब, शोजटे हैं लगाना है झाल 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 उल्टी तरफ से एक सिलाई लगा लीजिए दोना तरफ का एस्टा कपड़ा अंदर की तरफ मोड दीजिए झाल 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 जिस साइज का परदा आपको सिलना है इनकी टेप से उस साइज का निसान परदे पर लगा लीजिए उतना ही फूल्ड करके पिन लगा कर सिलाई लगा दीजिए झाल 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 पट्ती के गोलों के साइज के गोले के टे शिकात लीजिए आप जिस कलर कीजिंग लगाना चाहें उस कलर कीजिंग लगा सकती हैं लीज ये आपका परदा बनकर तैयार हो गया